आज है संडे और शादियों का सीजन शुरू भी हो रहा है। मैं आपकी Family Guru अगले कुछ दिनों तक शादी की बात करूंगी। शादी के एक से एक बढ़कर ट्रेंड पर बात होगी। आपको अपडेट करूंगी। जो कुंवारे और कुंवारी हैं उनकी शादी कराऊंगी और जिनकी हो चुकी है उनकी शादीशुदा ज़िंदगी को खुशहाल बनाऊंगी। तो चलिए, मैं भी खुद को शॉपिंग पर जाने से रोक नहीं पा रही, क्योंकि आज से शादियों का सीज़न शुरू हो रहा है, शॉपिंग का संडे है, इसीलिए अब आपको शादी की शॉपिंग पर ले चलते हैं, आपको दुल्हन की शॉपिंग दिखाते हैं। ये शॉपिंग आपके बजट में होगी और साथ-साथ लेटेस्ट ट्रेंड की होगी। आज आपको दूल्हे की शॉपिंग भी दिखाऊंगी। ये दूल्हे को किसी भी अनहोनी से बचाएगी और आपके हाथ पर शादी की रेखा का राज आज खोलूंगी, ये भी आप जानेंगे। आज शादियों की ड्रेस की बात हो रही है तो क्यों ना आज के पांच महा उपाय भी शादियों की ड्रेस से जुड़े हुए बताऊं। क्या आपके नए कपड़े को बुरी नज़र लग गई है या लग जाती है? किसी ने ज़्यादा तारीफ कर दी नए कपड़े पहनते समय, अपने इष्ट देवता या देव या देवी को आप नाम, उनका नाम जपें, उनके मंत्रों का जाप करें, आपके कपड़े आपके कवच के समान हो जाएंगे, बुरी नज़र से आपकी रक्षा करेंगे, नेगेटिव एनर्जी उस पर काम नहीं करेगी। ओम नमः शिवाय, ओम गण गणपते नमः, श्री राम सीताराम जैसे किसी भी मंत्र का जाप आप कर सकते हैं हाथ में कपड़े को लेकर। अगर बेटी की शादी नहीं हो रही है, कैसे होगी? आपको कुछ उपाय करने होंगे। वो कौन से उपाय हैं, आइए आपको बताती हूँ। ध्यान रखिएगा, उपाय सिर्फ बेटी की शादी के लिए करें, बेटी की शादी के उपाय अलग हैं। आपकी जिस बेटी की शादी का इंतज़ार हो रहा है उसके सोने वाले पलंग के नीचे लोहे का कोई सामान, कबाड़ ना रखें। आपकी बेटी सफ़ेद खरगोश को पाले या उसको खाना खिलाए और अपने हाथ से खिलाए। पूर्णिमा के दिन वट वृक्ष के 108 बार चक्कर लगाने से शादी के योग बनेंगे। अब मैं आपको एक बोनस उपाय बताती हूँ। शादी के बाद सास बहू में बने, इसके लिए आपको क्या करना है वो जानिए। जिस घर में सास बहू की चिकचिक होती है वहाँ आटा शनिवार को ही पिसवाएं या खरीदें। साथ ही 100 ग्राम पिसे हुए काले चने का भी उसमें मिला लें, घर की कलह दूर हो जाएगी। आइए अब आपको दुल्हन की शॉपिंग पर ले चलते हैं। जी हाँ, लेकिन शॉपिंग से पहले आपको ये बता देती हूँ कि दुल्हन के लिए ड्रेस लेते समय आपको एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से क्या ध्यान रखना है।
शादियों का सीज़न आ चुका है एंड आपको ब्राइडल लुक की हर एक अपडेट, लेटेस्ट अपडेट्स देने के लिए हम पहुँच चुके हैं मुंबई में स्थित प्रीति's डिज़ाइनर हट पे। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे उम्दा कलेक्शन है। यहाँ पे आप पहले तो ये देखिए, ये है शरारा जिस पे हैंड वर्क है। एक बहुत ही बेहतरीन कलेक्शन है इनके पास। ये हैंड वर्क है, पूरी एम्ब्रॉयडरी हैंड वर्क की है। ये शरारा पीस है। इसके बाद हम आपको दिखाना चाहेंगे ये रेड है जो काफ़ी कॉमन होता है ब्राइडल लुक में, ब्राइडल ड्रेस में, एंड ये फ्लोरल मोटिव्स के साथ है। अब अगर हम इस कलेक्शन की बात करें तो इसकी सबसे खास बात मैं आपको दिखाना चाहूँगी, आप ये देख सकते हैं ये ट्रांसपेरेंट इसका बैक है। इस पे भी पूरी कढ़ाई बुनाई की गई है, पूरा पीछे तक इसकी कढ़ाई की गई है। और अगर मैं आपको ये स्पेसिफिकली इस ड्रेस के बारे में बताना चाहूँ, ये डार्क ग्रीन कलर है एंड ये स्पेशली फॉर समर्स है। आप देख सकते हैं कितने वाइब्रेंट कलर्स यूज़ किए गए हैं इसमें। काफ़ी फ्रेश रिफ्रेशिंग लुक आपको दे रहा है ये समर कलेक्शन का। इतने वाइब्रेंट आपको कलर्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, specially made for summers for pool parties. हम इसके बारे में अगर बात करना चाहें तो ये एक ब्राउन कलर मैं कह सकती हूँ and again this is summer special. और इसकी अगर मैं आपको यूएसपी बताऊँ तो आप इसे देख सकते हैं, ये हैंडलूम वर्क है पूरा, काफ़ी ट्रेंड है कह सकती हूँ इसे, इंडो वेस्टर्न है, हैंडलूम वर्क है। और इसके बारे में हमें खास ज़्यादा जानकारी देने के लिए हमारे पास प्रीति's हट की फाउंडर, उनकी ओनर मौजूद हैं, प्रीति जी। इसके बारे में प्लीज़ दर्शकों को बताइए, काफ़ी अच्छा कलेक्शन लग रहा है मुझे। जी।
अब ये जो पर्टिकुलर आप डिज़ाइन देख रहे हो that is a totally evening wear. ये आ, और इसमें हमने कलरफुल एम्ब्रॉयडरी की है। कलरफुल एम्ब्रॉयडरी इसलिए की है just to soothe your eyes, आपके आँखों को अच्छी लगनी चाहिए, बहुत गर्मी होती है एंड ऑल, तो थोड़ा एलिमेंट हम कलर्स का इसमें डालें so that it looks really summery. और ये जो एम्ब्रॉयडरी है ये रेशम एम्ब्रॉयडरी है, ये पूरा हाथ का काम होता है हमारे यहाँ। रेशम एम्ब्रॉयडरी है और जरदोजी के टच के साथ। तो पूरा ये जो आप देख रहे हो this is all hand embroidery.
जैसे कि मैं देख सकती हूँ यहाँ पे गोल्डन वर्क है on black texture, this is velvet.
Yes, this is velvet. ये बिल्कुल गोल्ड लहंगा है जिसमें हमने एलिमेंट डाला है। This is a tree motif जो हमने uh, जो हमारा कॉन्सेप्ट है, which is tree taken out from the branches and everything. ये जरदोज का पूरा वर्क है। This is all hand again. ये कॉन्सेप्ट आप लहंगे के लिए देखोगे तो टोटली डिफरेंट एंड नया है। दुपट्टा ब्राइट इसलिए दिया गया है ताकि वो ब्राइडल लगे। तो ये फ्यूजन और ये जो कंक्लूजन वो बहुत ज़रूरी होता है फॉर समर वेयर। जैसे ये एज में हमने कटवर्क दिया है which is very and which is quite difficult, थोड़ा मुश्किल भी होता है इसको एज को फिनिश एंड ये कटवर्क इफेक्ट देना, बट इस टिपिकल बॉर्डर के अलावा ये टिपिकल एज वर्क बहुत सुंदर लगता है। फिर हमने ये जो टैसल्स दिए हैं, you can see, तो ये टैसल्स में भी पूरा जो लहंगे में वर्क है उनके सारे एलिमेंट्स हम टैसल्स में डालते हैं। तो हमारे यहाँ टैसल्स भी यहीं पे हम बनाते हैं।
तो जैसा कि आपने ये देखा, बेहद खूबसूरत पीस है यहाँ पे। भले वो बात लटकन की की जाए या इस ट्री की एम्ब्रॉयडरी की बात की जाए, सब कुछ हैंड वर्क है। एंड अगर कलर की बात की जाए तो बेहद खूबसूरत कलर है विद गोल्डन वर्क।
देखिए, अगर फीमेल्स की हम बात करें तो अगर आपकी राशि मेष है, आपकी राशि राशि वृश्चिक है, आपकी राशि सिंह है, तो फिर आपको किसी न किसी फॉर्म में अपनी शादी की ड्रेस में रेड कलर ज़रूर लेना चाहिए। ठीक इसी तरीके से अगर आपकी राशि है वृश्चिक या आपकी राशि है तुला, तो कुछ सिल्वर कलर की एम्ब्रॉयडरी ज़रूर हो आपकी ड्रेस में। अगर आपकी राशि है कर्क, तो आपको किसी भी फॉर्म में लाइट पिंक या अंदर लाइनिंग ही चाहे ऑफ वाइट कलर की ज़रूर लगवाएं। अगर आपकी राशि मिथुन या कन्या है तो ग्रीन कलर चाहे सितारों के फॉर्म में या फिर लटकन के फॉर्म में ग्रीन कलर को ज़रूर यूज़ करें। अगर आपकी राशि धनु या मीन राशि है तो गोल्डन एम्ब्रॉयडरी, गोल्डन कलर आपके लिए सुपर फेवरेबल रहेगा। और अगर आपकी राशि है मकर या कुंभ, तो किसी तरीके से ब्लू कलर का कुछ ना कुछ अपने कपड़ों में, लहंगे में ज़रूर ऐड ऑन कर ले। शो में आगे बढ़ते हैं और उससे पहले आपको बताते हैं आज का दूसरा महा उपाय क्या है। ध्यान से सुनिए, क्या है आज का दूसरा महा उपाय। सवाल ये है कि क्या नए कपड़ों से जुड़े शकुन जानते हैं आप? अगर अपने नए कपड़े आप पहन रहे हो और कुछ समय बाद ड्रेस पर कुमकुम या चंदन, शहद या सिंदूर ऐसी कोई भी शुभ चीज़ लग जाए तो ये शुभ शकुन माना जाता है। ऐसा होने पर जल्दी ही फ्यूचर में कोई शुभ समाचार मिलने की संभावनाएं बनी रहती हैं, काम में सफलता मिलती है। अब आपको बेटी की ही तरह बेटे की शादी की भी अचूक उपाय बताती हूँ। अगर बेटे की शादी नहीं हो रही, ये उपाय कीजिए, आपके बेटे की शादी जल्दी ही होगी। ये उपाय बेटियों के लिए नहीं करना है, सिर्फ बेटे के लिए करना है। सोमवार को लड़का 1200 ग्राम चने की दाल और सवा लीटर कच्चे दूध का दान करे। ये तब तक करे जब तक शादी ना हो जाए। जब भी कोई शादी की बात करने घर की तरफ आए तो उसे ऐसे बिठाएं कि उसका मुंह जो है घर के अंदर की तरफ हो, बाहर की तरफ ना हो। शादी की बात जल्दी ही बनेगी। दुल्हन की शॉपिंग तो हो गई, दूल्हे की क्यों नहीं होगी? अब दूल्हे की शॉपिंग पर चलते हैं, लेकिन शॉपिंग से पहले आपको ये बता देती हूँ कि दूल्हे के लिए ड्रेस लेते समय आपको एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से क्या ध्यान रखना है।
वेडिंग सीज़न आ गया है और ऐसे में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन और सबसे ज़्यादा तैयारी होती है दूल्हे और दुल्हन की ड्रेसेस खरीदने की। तो अगर आपके घर में शादी है या फिर आप में से कोई दूल्हा बनने वाला है तो उनके पास क्या कुछ ऑप्शंस हैं, किस तरह के कपड़े, किस तरह के आउटफिट वो कैरी कर सकते हैं, ये हम आपको बता रहे हैं। और ये जानने के लिए हम आप पहुँचे हैं दिल्ली के वेडिंग सीज़न में सबसे ज़्यादा पॉपुलर मार्केट, दिल्ली ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया के सबसे ज़्यादा पॉपुलर मार्केट चांदनी चौक में। और यहाँ से आपको दिखाने वाले हैं बेहद खास कलेक्शन। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो दूल्हे के ड्रेसेस हैं वो देखिए कि किस तरह से यहाँ पे अलग-अलग शेरवानी का आजकल ट्रेंड है। अगर आप इस पीस के बारे में देखेंगे तो ये एक ट्रेडिशनल पीस है जिसमें कि आप देख सकते हैं कि बेस जो है वो क्रीम कलर का है और साथ में अब जब भी रेड या मरून कलर की बात आती है तो वो ग्रूम या ब्राइड से जोड़ा जाता है। और उसी तरह से आप देखेंगे कि जो बॉर्डर है वो यहाँ पर आप देखेंगे कि मरून कलर का है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि पॉकेट स्क्वायर आजकल बहुत ज़्यादा पसंद किए जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा इन है। तो इस तरह से बिल्कुल एक कंट्रास्ट का आप पॉकेट स्क्वायर भी देखेंगे और ठीक इस तरफ आप देखेंगे कि आप देखेंगे पॉकेट से ठीक नीचे इस तरह का एक वर्क किया गया है, बहुत खूबसूरत लगता है। और साथ ही साथ एक गोल्डन और रेड इसका ये कॉम्बिनेशन है। और जब भी गोल्डन की बात आती है तो वो एकदम से एक फेस्टिवल लुक आ जाता है या फिर एक वेडिंग लुक गोल्डन कलर से आ जाता है। तो वो आप देख सकते हैं कि खूबसूरत शेरवानी यहाँ पर है। कुछ और कलेक्शन की अगर बात करें तो आप देखेंगे कि आजकल कुछ ट्रेडिशनल आउटफिट से ज़्यादा आप थोड़े से एक्सपेरिमेंट्स भी कर रहे हैं लोग। और इसी के लिए आप देख सकते हैं कि जो कॉम्बिनेशन है यहाँ पर लाइट ग्रीन और रेड का रखा गया है। अगेन थीम वही रखी गई है, red colour is a wedding colour. और इसी के लिए आप देखेंगे जो बॉर्डर है वो उसमें आप देखेंगे कि यहाँ पर एक काम किया गया है। खासतौर पे पूरे कॉलर को यहाँ पर बहुत खूबसूरती से इस पे काम किया गया है। अगेन आप बॉर्डर देखेंगे रेड कलर का है और जो बटन्स आप देखेंगे इसमें भी आप देखेंगे कि काम किया गया है स्टोन से, बहुत खूबसूरत लगता है। इस पूरे पीस को आप देखेंगे कि आ, पूरे पीस में जो वर्क है वो ऊपर से है और ख़ास तौर पे ये दूल्हे के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। इसमें आप चाहें तो आपको अलग-अलग कलर्स भी अवेलेबल हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। एक और पीस जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव है, सबसे ज़्यादा आई कैची है, ये देखिए, ये भी बहुत बहुत खूबसूरत पीस है। पीच कलर का ये पीस है और इसमें भी आप देखेंगे कि एक बहुत ही क्लासिक सा एक वर्क किया गया है। यहाँ पर पूरा जो आप शेरवानी देखेंगे उस पर आप देखेंगे ऊपर से नीचे तक बहुत खूबसूरती से यहाँ पर अलग-अलग डिज़ाइंस बनाए गए हैं। पूरा खड़ा हुआ ये एक पीस है। और अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे तो ये देखिए ऊपर थोड़ा सा एक लुक सिंपल रखा गया है और आप नीचे देखेंगे तो एक भरा हुआ डिज़ाइन यहाँ पर आप देख पाएंगे। स्लीव्स में आप देखेंगे कि अगेन एक जो काम है वो पूरा भरा हुआ है। और जैसे कि हम आपको बता रहे हैं कि पॉकेट स्क्वायर सबसे ज़्यादा इन है, तो आप देखेंगे कि अगेन यहाँ पर पॉकेट स्क्वायर दिए गए हैं। अ, क्योंकि पीच से जो कॉम्बिनेशन मिल रहा है, जो कॉन्ट्रास्ट मिल रहा है, उसमें आप देखेंगे कि गोल्डन को थोड़ा सा अवॉइड किया गया है और अगेन क्रॉपर और ब्रॉन्ज कलर को यहाँ पर एक पूरा कॉम्बिनेशन दिया गया है। लेकिन अगर आप कॉलर बॉर्डर देखेंगे तो यहाँ पर आप गोल्डन कलर में बीड्स देखेंगे लगी हुई, यानी कि बहुत खूबसूरत ये पीस है। और अगर आप चाहें तो अपनी शादी वाले दिन कुछ एक्सपेरिमेंट्स भी कर सकते हैं। आप चाहें तो ट्रेडिशनल शेरवानी आप ऑप्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें थोड़े से एक्सपेरिमेंट्स करना कलर्स के साथ तो आप वो भी कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस होंगे।
अगर दूल्हे की बात हो रही है, दूल्हे के कपड़ों की बात हो रही है, तो कलगी का बहुत खास ध्यान रखें। अगर आपकी राशि मेष है, अगर आपकी राशि वृश्चिक है, आपकी राशि कर्क है, तो आपको अपनी कलगी में कुछ ना कुछ मोती ज़रूर लगने होने चाहिए, इस बात का ध्यान दें। अगर आपकी राशि है मिथुन, आपकी राशि है वृश्चिक, आपकी राशि है कन्या, आपकी राशि है तुला, तो सिल्वर कलर के कुछ स्पार्कल्स आपके सेहरे में, आपकी कलगी में जरकन ज़रूर होनी चाहिए। अगर आपकी राशि सिंह है, आपकी राशि है धनु, आपकी राशि है मीन राशि, तो गोल्डन कलर आपके सेहरे और कलगी में गोल्डन कलर ज़रूर होना चाहिए। और अगर आपकी राशि मकर या कुंभ है, तो ऐसे में भी आपके कलगी के अंदर कहीं कोई ब्लू स्टोन आप ज़रूर लगा लें, या आपके लिए बहुत लकी होगा। आइए अब आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताते हैं। सवाल ये है कि शादी में कपड़े से जुड़ा कोई अपशकुन ना हो जाए, इसके लिए महा उपाय जानिए। अगर शादी में किसी ने नए कपड़े पहन लिए और वो थोड़ी देर बाद जल जाए, कट जाए, फट जाए, तो ये अपशकुन माना जाता है। अगर ऐसा होता है तो इसका ये संकेत है कि जिस उद्देश्य के लिए नए कपड़े धारण किए गए थे उस काम में बाधा आ सकती है। अब मैं अगले तीन दिन तक आपको दुल्हन से जुड़ी खास ब्यूटी टिप जो है ये दिखाने वाली हूँ। आइए आज की ब्यूटी टिप देखते हैं। जो दुल्हन बनने जा रही हैं वो भी देखें और जो दुल्हन की तरह सुंदर दिखना चाहती हैं वो भी देखें।
जैसा कि हम देख रहे हैं कि शादियों का सीज़न दोबारा आ गया है। अक्टूबर नवंबर के बाद अप्रैल मई जून जुलाई में अगेन गर्मी की शादियां हैं। ये गर्मी के मौसम में जो हमें ब्राइडल मेकअप करना है वो मेकअप किस तरह का होना चाहिए और हमारे जो मेकअप में, ब्राइडल मेकअप में न्यू ट्रेंड्स और न्यू लाइक्स आ रही हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले आते हैं हम आईब्रोज़ पे। जब आईब्रोज़ को शार्प किया जाता है तो उसमें ब्लैक कलर ना लेके हमेशा डार्क ब्राउन शेड लिया जाता है। और अगर हमारी ड्रेस रेड कलर की है तो आजकल जो लेटेस्ट ट्रेंड चल रहा है उसका अपोजिट या उसका नियर बाय शेड लिया जाता है। ज़रूरी नहीं है कि रेड के साथ रेड ही मेकअप किया जाए, रेड के साथ आप ग्रीन मेकअप भी कर सकते हो, रेड के साथ आप गोल्ड मेकअप भी कर सकते हैं और कॉपर मेकअप भी कर सकते हैं। जैसे कि हमारी मॉडल ने देख रहे हैं कि इस टाइम ऑरेंज कलर की ड्रेस पहनी हुई है तो इसका कंट्रास्ट में हम इसका ग्रीन मेकअप ले रहे हैं। मेकअप से पहले आईज़ में लगाएंगे अंडर बेस। अंडर बेस हमेशा क्रीमी फॉर्म का होता है ताकि इसके ऊपर हम जो भी पाउडर लगाएं वो इसके साथ स्टिक हो सके, चिपक सके। अभी हमने एक ऑयली बेस, अंडर बेस लगाया है। अंडर बेस हमेशा ऑयली होता है क्योंकि जो भी हम पाउडर इसके ऊपर लगाएंगे वो उसके साथ चिपक सके। अब हम दे रहे हैं ग्रीन कलर। ये ग्रीन कलर पाउडर फॉर्म में है। इसे हल्का सा दबाते हुए ताकि ये झड़े ना। एक समय था कि जिस कलर की ड्रेस होती थी हम उसी कलर का मेकअप उठाते थे, लेकिन आजकल कंट्रास्ट जितने ज़्यादा शेड्स दिखाए जाते हैं मेकअप उतना ही ज़्यादा उठ के आता है। आईलाइनर जो है आजकल जेल फॉर्म के चलते हैं। जेल फॉर्म के आईलाइनर्स का एक बेनिफिट ये है कि इसे आप काजल की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और लाइनर की तरह भी। आईज़ को थोड़ा सा स्ट्रेच करके कॉर्नर से एक लाइन देते हुए थोड़ा सा बाहर की तरफ, इसे अरेबियन ट्रेंड्स बोलते हैं। इसके बाद आते हैं हम बेस पे। फेस का बेस कैसा होना चाहिए? सबसे पहले प्री बेस बहुत ज़रूरी है। प्री बेस के लिए हम ले रहे हैं ये एन आर प्रोडक्ट है। इसके बाद हम स्किन पे यूज़ करेंगे न्यूट्रलाइज़र, स्किन को बैलेंस करने के लिए। ये स्किन का पीएच बैलेंस करेंगी। अगर कहीं से स्किन ड्राई है या ऑयली है तो इसे इक्वल करेंगी और इससे स्किन पे जो भी हम फाउंडेशन लगाएंगे वो ज़्यादा देर टिकेगी। और जो हमारे बेस में जो हम स्किन पे लगाते हैं उसमें आजकल एयर ब्रश बहुत फेमस है। एयर ब्रश का एक ही बेनिफिट है कि इसे जब हम स्प्रे के थ्रू लगाते हैं तो ये हमारे पोर्स में सेट हो जाता है। इसकी शाइन भी ज़्यादा होती है और लॉन्ग लास्टिंग भी ज़्यादा होती है। इससे एक तो इक्वली फाउंडेशन लग रही है, दूसरा ये पूरे फेस पे सेट हो रही है और लॉन्ग लास्टिंग भी देगी इसे। इसके बाद बारी आती है करेक्शंस की। नोज़ को शेप देना, चीक्स को शेप देना। नोज़ के लिए, नोज़ की शार्पनेस के लिए साइड से आप एक डार्क शेड दे सकते हैं और सेंटर में शार्पनेस के लिए लाइट शेड। इसी तरह हम चीक्स को हाईलाइट करने के लिए इसमें एक डेप्थ दे सकते हैं जिससे आपका फेस थोड़ा स्लिम लुक में आएगा। पॉइंटेड फेस, फेस की ब्रॉडनेस को कम करने के लिए आपने एक कंटूरिंग लाइन दी है। इसके ऊपर लगाएंगे हम हाईलाइटिंग पाउडर चीक्स को हाईलाइट करने के लिए। इसके बाद लगाते हैं हम ब्लशर। इसमें हम रेड एंड पिंक का मिक्सचर ले रहे हैं, थोड़ा सा पीच, क्योंकि लहंगे में ये तीनों शेड हैं। ईयर से लेके नो लिप्स की तरफ आते हुए ब्लशर, रेड कलर, हल्का सा इसमें ब्राउन का टिंच देते हुए, क्योंकि बहुत शार्प शेड्स ना हो इसीलिए हल्का सा ब्राउन। इस तरह से हम देखते हैं कि लेटेस्ट ट्रेंड में कंट्रास्ट आई कलर, कुंदन की ज्वेलरी और एयर ब्रश मेकअप के साथ हम किस तरह से लेटेस्ट ट्रेंड के साथ मेकअप कर सकते हैं और लेटेस्ट ट्रेंड्स में यही ब्राइडल मेकअप चल रहा है।
चलिए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। जब शादी होने वाली हो तो तरह-तरह की लोगों की आप पर नज़र होती है। कुछ आपके बारे में अच्छा सोचते हैं, कुछ बुरा सोचते हैं। ऐसे में अपने लेफ्ट पैर पर सात गांठ लगाकर काला धागा मंदिर में रखिए। पहले आप मंदिर में रखिए सात गांठ लगाकर, फिर अपने पैर पे पहनिए। ऐसे करने पर शादी के पंद्रह दिन पहले पहने और शादी के एक महीने बाद उतारें। ऐसा करने पर कहीं किसी की नेगेटिव नज़र, बुरी नज़र, कोई बुरी थॉट आपके साथ चिपकेगी ही नहीं, दूर रहेगी।
शो में अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त हो गया है। क्या आप पुराने कपड़े दान करना चाहते हैं? पुराने कपड़े फेंकना चाहते हैं तो उन्हें फाड़ कर या थोड़ा चीर कर फेंकना चाहिए, लेकिन अच्छा ये होगा कि आप कपड़ों को दान कर दें। आपको खुद किसी ज़रूरतमंद को कपड़े दान करने चाहिए। ऐसा करने पर आपकी कुंडली के कई ग्रह दोष शांत हो जाएंगे। मेरी क्लास में आपका स्वागत है। क्या इस साल आपकी शादी नहीं हो पाई? बहुत परेशान हुए? कोई नहीं, आपके हाथ में जो शादी की रेखा है उसमें कहीं कोई टेंशन तो नहीं है, ये चेक कर लेते हैं, कोई परेशानी ना हो, इसलिए आज आपको आपकी हथेली पे मौजूद शादी की रेखा दिखा रही हूँ, गौर से देखिएगा। देखिए, बुध पर्वत यानी कि जो लिटिल फिंगर है, इसके पास में ये जो लेटी हुई रेखाएं होती हैं ये शादी की रेखाएं होती हैं। ये आपको बताती हैं कि शादी जो है ये किस तरह से चलेगी, कैसे होगा, कितने प्रेम संबंध हैं। ये एक से ज़्यादा अधिक रेखा हो, अगर एक से ज़्यादा है तो ये इस बात का संकेत है कि इस एज में तो आपकी शादी हो जाएगी, लेकिन आगे जाकर आपको कोई दिक्कत आ सकती है। बेसिकली इसको कैलकुलेट कैसे करें, ये देखिए, ये आपकी हार्ट लाइन निकल रही है कि जितना एरिया है इसको डिवाइड कर दीजिए। जैसे पहले के समय में जो था 18 से लेकर 50 साल की उम्र में अगर दूसरी शादी भी करनी है तो आदमी कर लेता था। अब 18 का तो कोई हिसाब किताब रहा नहीं, अब 20 साल से मान के चलिए तो इसको 20 टू 60 के एज के हिसाब से समझिए कि ये 20 से 60 साल है। नीचे से शुरू होगी, अगर ये आधे में है तो ये 30 है। इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि किस एज में शादी की रेखा आ रही है। और अगर शादी हो गई और उसके बाद कोई रेखा आ रही है और फिर वो टूट रही है या हल्की रेखा है तो ये अफेयर्स की रेखा है। तो जितनी हल्की हल्की रेखाएं होती हैं ये एक्स्ट्रा मैरिटल या प्री मैरिटल रिलेशनशिप की रेखाएं होती हैं। अगर शादी की रेखा नीचे झुक जाए, कट जाए, टूट जाए तो ये अच्छा साइन नहीं होता, इसका मतलब शादी में कहीं कोई दिक्कत आ सकती है। अगर ये रेखा बिल्कुल क्लीन है तो सब ठीक है। कई बार ऐसा भी देखने में आता है कि शादी की रेखा आई और ये टूट गई, लेकिन आगे जाकर उस पर एक स्क्वायर बन गया। स्क्वायर जो है ये प्रोटेक्शन का काम करता है। शादी में चिक-चिक होगी लेकिन डाइवोर्स नहीं होगा, शादी टूटेगी नहीं। इस तरह से आप अपनी शादी की रेखा देखें और आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि किस एज में शादी होगी और कितने रिलेशनशिप रहेंगे। फेसबुक पर राशि ठकराल ने अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ शेयर की है। उनके भाई को सपने में सांप दिखते हैं जिसकी वजह से वो परेशान है, उपाय जानना चाहते हैं। राशि अपने ब्रदर को बोलें कि सोते समय अपने बिस्तर के नीचे परमानेंटली 3 मोरपंख लगा लें, पिल्लो के नीचे ही। इसके साथ ये मोरपंख जो है ये नेचुरली होने चाहिए। अगर मोर को तकलीफ देकर पंख निकाले तो ये ठीक नहीं होगा, इसलिए किसी ऑथराइज जगह से ही देखिएगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये सपने बंद हो जाएंगे और तकलीफ भी नहीं देंगे।
एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से, झटपट मुझसे जानिए। मेष राशि के लोग कल के दिन सूर्य को जल जरूर दें। लक साथ दे रहा है आपका 67%। वृषभ राशि के लोग घर में अगरबत्ती कल जलाएं। किस्मत साथ दे रही है आपका 62%। मिथुन राशि के लोग, आप लोग गायत्री मंत्र का जाप कल के दिन जरूर करें। लक साथ दे रहा है आपका 69%। कर्क राशि के लोग मंदिर में धूप अगरबत्ती जरूर जलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 60%। सिंह राशि के लोग सूर्यदेव को प्रणाम कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। कन्या राशि के लोग अपने इष्ट को याद कीजिए। लक साथ दे रहा है आपका 72%। तुला राशि के लोग दुर्गा माँ की कल के दिन पूजा जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 77%। वृश्चिक राशि के लोग गणपति जी की पूजा कीजिए आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 79%। धनु राशि के लोग शिव जी का नाम लें, सब काम बनेंगे। लक साथ दे रहा है आपका 82%। मकर राशि के लोग मीठा कम खाना है आपको। किस्मत साथ दे रही है आपका 67%। कुंभ राशि के लोग हनुमान जी की आरती कीजिए आप। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। मीन राशि के लोग मंदिर में फूल चढ़ाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 63%। शो के अंत में आपको आज का पांचवा महा उपाय बताते हैं। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। क्या आप नए कपड़े खरीदने जा रहे हैं? शुक्र ग्रह का संबंध कपड़ों से होता है। शुक्रवार को नए कपड़े खरीदने से लंबे समय तक साथ निभता है। शुक्रवार को कपड़े खरीदने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और खरीदने वाले के पास हमेशा कपड़ों की बढ़ोतरी होती है। अब मैं चलती हूँ, लेकिन कल की बात भी आपसे करना ज़रूरी है। कल आपको बताऊंगी वो 12 सबसे अचूक महामंत्र जिन्हें जपने से आपके घर शादी ज़रूर होगी। आपको अपना जीवन साथी कैसे चुनना है ये भी जानेंगे। साथ ही आपकी शादी कराने वाली भाग्य रेखा की बात भी होगी और आपको सबसे गुणी दुल्हन के लक्षण भी बताऊंगी।